जय श्री राम सभी भाइयों को। आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो आज का अपना वीडियो रहने वाला है पठान मूवी के ऊपर। तो आज का अपने इस वीडियो में हम pathaan movie की स्टोरी के बारे में और उस पर छोटा सा रिव्यू करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अगर आप हमारे वीडियो में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। तो बात करते हैं सबसे पहले पठान मूवी की कहानी के बारे में। तो फिल्म एक स्पाई थ्रिलर है जिसकी कहानी कोई बहुत अलग या नई नहीं है। किसी भी आम स्पाई फिल्म की तरह इसमें भी एक एजेंट पठान है जिसको देश की सुरक्षा से जुड़ा एक खास मिशन सौंपा जाता है। अब पठान को मिशन सौंपा गया है तो जाहिर वो इस पूरा भी करेगा, लेकिन कहानी इस बारे में नहीं है कि वो इसे पूरा कर पाता है या नहीं। कहानी आपको ये बताती है कि वो कैसे इसे पूरा करता है। इसे पूरा करने के लिए पठान को कई बार अपनी जान दांव पर लगानी पड़ती है, दुश्मनों की धुआंधार पिटाई करनी पड़ती है और भी बहुत कुछ। फिल्म में दीपिका पादुकोण इस मिशन को पूरा करने में शाहरुख की मदद करते हैं और उनके सामने खड़े हैं जॉन अब्राहम। जॉन एक ऐसे दुश्मन है जिसे हरा पाना इतना आसान नहीं है, लेकिन देश की खातिर दीपिका और शाहरुख उनसे लोहा लेते हैं दिखते हैं। वैसे तो यह फिल्म पठान पठान और पठान के बारे में ही है, लेकिन अकेले जॉन अब्राहम दीपिका और शाहरुख पर भारी पड़ते दिखते हैं। फिल्म की कहानी में यूँ तो कुछ भी नया नहीं है, लेकिन इसे जिस तरह से ट्रीट किया गया है वो देखने लायक है। सिद्धार्थ आनंद ने फिल्म की कहानी को अच्छे तरीके से पर्दे पर उतारा है। खासतौर पर शाहरुख खान इसके हर फ्रेम में ज़बरदस्त लगते हैं। फिल्म में एक्शन, ट्विस्ट एंड टर्न्स काफ़ी मज़ेदार है। फिल्म के फर्स्ट हाफ को देखकर ऐसा लगता है कि कहानी एक पुरानी है और इसमें दीपिका पादुकोण सिर्फ एक्सपोज करने के लिए है, लेकिन फिल्म का सेकंड हाफ आपको काफ़ी एंटरटेन करता है और इसमें दिए गए ट्विस्ट आपको हैरान कर देते हैं। इसके बाद आप फिल्म देखकर यही कहेंगे कि फिल्म पैसा वसूल है।